Hello friend, welcome to my second channel. इस चैनल पर मैं लेके आया हूं आपके लिए एजुकेशनल वीडियो। इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूं green olympiad से रिलेटेड क्वेश्चन, जिसकी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं green olympiad की प्रिपरेशन के लिए। इस वीडियो के अंदर हम लोग क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे जिसे आप घर पे बैठ के अटेम्प्ट कर सकते हैं, और लास्ट में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपने कितने क्वेश्चंस के आंसर बिल्कुल सही किए हैं। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। According to Darwin's theory of evolution, difference between species may be a result of which of the following. इस क्वेश्चन में आपसे डार्विन की थ्योरी से रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा जा रहा है। ये पूछा जा रहा है जितनी भी स्पीसीज होती है उनके अंदर जो डिफरेंट रिजल्ट आते हैं स्पीसीज के बीच में, उसके पीछे का रीजन क्या है। तो ये चार ऑप्शंस आपको दे रखे हैं, इन चार ऑप्शन में से करेक्ट आंसर आपको चूज करना है। फर्स्ट ऑप्शन में आपको बोला जा रहा है the disuse of body structure. जब बॉडी का प्रॉपरली यूज नहीं होता है यानी डिसयूज होता है तो इसकी वजह से स्पीसीज में डिफरेंसेस देखने को मिलते हैं। सेकेंड ऑप्शन में आपको बोला जा रहा है the transmission of acquired characteristics, यानी कि इन्वायरमेंट में जब इंटरेक्शन होता है उसके बाद जो भी कैरेक्टरिस्टिक्स एक्वायर की जाती है इसकी वजह से स्पीसीज में डिफरेंसेस हमें देखने को मिलता है। और थर्ड ऑप्शन जो है इसमें आपको बोला जा रहा है नेचुरल सिलेक्शन, कि नेचुरल सिलेक्शन की वजह से ये डिफरेंसेस देखने को मिलती है। और लास्ट ऑप्शन में आपको बोला जा रहा है मोटाजेनिक एजेंट, जिसकी वजह से ये डिफरेंसेस हमें देखने को मिलती है। तो ये चार ऑप्शन है, इन चारों ऑप्शन में से आपको करेक्ट ऑप्शन चूज करना है। तो इस क्वेश्चन की अगर करेक्ट आंसर की बात करें तो यहाँ पे जो सी ऑप्शन आपको दे रखा है, आप लोग जानते ही हैं जो डार्विन है उन्होंने नेचुरल सिलेक्शन से रिलेटेड एक थ्योरी भी डेवलप की थी, और यहाँ पे ये बोला था कि स्पीसीज वगैरह जितने भी होते हैं उनके अंदर जो डिफरेंसेस आते हैं और उसके पीछे का जो रीजन है वो है नेचुरल सिलेक्शन। तो इस तरह से आप करेक्ट आंसर जो है ऑप्शन सी चूज कर सकते हैं अपने आंसर के लिए। इसके बाद मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इस क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है the place where a earthquake originate inside the earth is called its focus. What is the point on the earth surface vertically above, above the focus called? अब देखिए, आप लोगों ने कई बार सुना होगा न्यूज में कि अर्थक्वेक आता है। तो अर्थक्वेक क्या होता है, जो अर्थ का सरफेस है उसके बिल्कुल नीचे आता है कहीं पे, कोई पर्टिकुलर किलोमीटर के अंदर, 5 किलोमीटर 10 किलोमीटर एक डिस्टेंस के नीचे जाकर के कहीं से अर्थक्वेक आता है। तो ये वाला जो होता है, जो पर्टिकुलर ये जो सेंटर है जिसे हम फोकस बोला जा रहा है इस क्वेश्चन के अंदर, इस फोकस के अकॉर्डिंग जो भी इसके वर्टिकली अपोजिट जो हमारी सरफेस के ऊपर, अर्थ के सरफेस के ऊपर ये जो पॉइंट होता है, इस पॉइंट के बारे में आपसे पूछा जा रहा है, इस पॉइंट को बोलते क्या है। और आपको यहाँ चार ऑप्शंस दे दिए गए हैं। फर्स्ट ऑप्शन में आपको बोला जा रहा है इसे एपी सेंटर बोलते हैं, बी ऑप्शन में आपको बोला जा रहा है एपिक्स बोलते हैं, सी ऑप्शन में आपको बोला जा रहा है सेंटर बोलते हैं, और लास्ट ऑप्शन डी में आपको बोला जा रहा है नन ऑफ द अबव, यानी कि ये जो तीनों ऑप्शंस आपको ऊपर दे रखे हैं इनमें से कोई नहीं।
जैसे अगर आपने ध्यान से न्यूज़ सुना होगा तो आप लोगों ने सुना होगा कि इस किसी भी पर्टिकुलर अर्थक्वेक का एपिसेंटर पर्टिकुलर सिटी या पर्टिकुलर कंट्री है, तो यानी कि ऊपर वाला जो हिस्सा होता है, यानी कि जो सरफेस के ऊपर होता है, उसे बोल दिया जाता है एपिक सेंटर बोला जाता है। तो इस तरह से करेक्ट आंसर हमारा ऑप्शन ए हो जाएगा। और नीचे वाला जो हिस्सा जहां से ये ओरिजिनेट होती है अर्थक्वेक, उसे फोकस बोला जाता है, यानी फोकस तो नीचे होता है और ऊपर वाला जो हिस्सा होता है इसे एपिक सेंटर बोल दिया जाता है। बस ये छोटी-छोटी बातें हैं जो आपको ध्यान रखनी है, जब भी आपसे एग्जाम में इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाए तो आप अच्छे से आंसर कर सको। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे मरकरी के बारे में पूछा जा रहा है कि mercury occurs naturally on earth's crust. It is released into the environment by volcanic activity, weathering of rock and also human activity. Which neurological disorder is caused by dash mercury poisoning? अब देखिए इस क्वेश्चन के अंदर आपसे मरकरी के बारे में पूछा जा रहा है कि ये जो मरकरी होता है, अर्थ का जो सरफेस है उसमें जो क्रस्ट वाला एरिया है उस क्रस्ट के अंदर ये मरकरी पाया जाता है। लेकिन इन्वायरमेंट में कब आता है? जब कोई वोल्केनिक एक्टिविटी होती है या फिर वेदरिंग ऑफ रॉक्स होती है या फिर ह्यूमन कोई एक्टिविटी हमारे द्वारा की जाती है, तब जाकर के ये चीजें ऊपर आती है। अब क्वेश्चन ये है आपसे लिए, आपके लिए कि न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर जो होता है वो किसकी वजह से होता है, उसके पीछे का रीजन क्या है और जिसकी वजह से मरकरी जो है वो पॉइजनस हो जाता है, तो वो रीजन क्या है ये आपको क्वेश्चन में पिक करना है अपने आंसर के रूप में। तो देखिए ये चार ऑप्शंस आपको दे दिए गए, इनमें से आपको करेक्ट डिसीज जो है वो आपको पिक करना है। ऑप्शन ए में आपको बोला जा रहा है कि ब्राइट डिसीज होता है इससे। सेकंड ऑप्शन में बोला जा रहा है हिरोशिमा डिसीज बोला जा रहा है। थर्ड ऑप्शन में आपको बोला जा रहा है मीनामाता डिसीज और लास्ट ऑप्शन फोर्थ में आपको बोला जा रहा है ऑस्ट्रोस्क्लेरोसिस ये डिसीज होता है। तो ये चार ऑप्शंस हैं जिसके आपको चूज करना है कि मरकरी के की वजह से ये डिसीज हमें हो सकते हैं। तो चार ऑप्शन में से करेक्ट आंसर की अगर हम बात करें तो इस क्वेश्चन में जो सी ऑप्शन आपको दे रखा है कि मीनामाता डिसीज, ये डिसीज हो जाती है मरकरी की वजह से। तो करेक्ट आंसर जो हमारा है वो ऑप्शन सी हो गया। ये जो क्वेश्चन है ये क्वेश्चन कई बार रिपीट हो चुका है। 2022 के question paper में भी आपको ये देखने को मिल जाएगा, 2021 के question paper में भी आपको देखने को मिल जाएगा। तो इसलिए इस क्वेश्चन को ध्यान से समझिए और इस तरह के क्वेश्चन की प्रैक्टिस आपको घर पे ज्यादा से ज्यादा बार करनी भी है। तो जैसे ये क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है the four pest campaign of China was initiated in 1958 as a hygienic campaign aimed at eliminating the four common pests, three of which were rats, flies and mosquito. इस क्वेश्चन में आपको बोला जा रहा है चाइना के अंदर फोर पेट्स से रिलेटेड एक कैंपेन स्टार्ट किया गया था जिसके अंदर चार इंसेक्ट्स या फिर स्पीसीज को एलिमिनेट करने का ध्यान रखा गया था, जिसमें रैट्स, फ्लाइज और मॉस्किटो, तीन आपको यहाँ बता रखे हैं। फोर्थ के बारे में आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है और ये भी बताया जा रहा है कि the extermination of the fourth had upset the ecological balance and enable crop eating insect to proliferate, identify the fourth pest. यानी कि इस क्वेश्चन में आपको जो फोर्थ जो पेस्ट है उसे आइडेंटिफाई करना है वो कौन सा है जिसने क्रॉप ईटिंग जो है उसको अपसेट कर दिया था, एक तरह से खराब कर दिया था। ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है। चार में से तीन तो आपको दे रखा है और तीन में से एक जो बच गया जो इस क्वेश्चन में ऑप्शन के रूप में आपको गिवन है जिसे आपको पिक करना है। फर्स्ट ऑप्शन में आपको बोला जा रहा है ये जो कैंपेन स्टार्ट किया गया था जिसमें फोर्थ जो स्पीसीज या फिर इंसेक्ट हम कहें वो बी आपको ऑप्शन ए में बोला जा रहा है। ऑप्शन बी में आपको बोला जा रहा है कि ये सिल्क वॉर्म से रिलेटेड है और ऑप्शन सी में आपको बोला जा रहा है कि बेड बग से रिलेटेड है और ऑप्शन डी में आपको बोला जा रहा है ये स्पैरो से रिलेटेड है जो कि इनके जो क्रॉप वगैरह है उनको वो खा जाते थे। ये चार ऑप्शन में से एक ऑप्शन है आपके पास। तो इन चारों क्वेश्चन, चारों ऑप्शन में से इस क्वेश्चन की अगर बात करें करेक्ट आंसर की, तो इसमें जो फोर्थ ऑप्शन आपको दे रखा है स्पैरो, ये बिल्कुल करेक्ट है। यानी कि चाइना के अंदर 1958 में जो फोर पेट्स कैंपेन स्टार्ट किया गया था जिसमें से फर्स्ट तो आपका रेट हो गया, सेकंड फ्लाइस हो गया, थर्ड मॉस्किटो हो गया और फोर्थ जो है वो स्पैरो है। तो करेक्ट आंसर जो होगा हमारा ऑप्शन डी हो जाएगा। इसके बाद मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। जैसे आपने इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट किया है उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन ये है आपकी स्क्रीन पर और इस क्वेश्चन में आपको पूछा जा रहा है which of the following best describe the geological formation of an aquifer. Aquifer के बारे में पूछा जा रहा है कि इसके बेस्ट तरीके से हम जियोलॉजिकल, जियोलॉजिकल फॉर्मेशन के रूप में किस तरह से डिफाइन कर सकते हैं, ये क्वेश्चन है आपके लिए। और यहाँ चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं। फर्स्ट ऑप्शन में आपको बोला जा रहा है डज नॉट कंटेन वाटर, यानी कि इसके अंदर पानी वगैरह कंटेन नहीं करता है as per the option A. Option B में आपको बोला जा रहा है contain water but does not transmit, यानी कि इसके अंदर वाटर तो होता है बट ये ट्रांसमिट नहीं करता है। और ऑप्शन सी में आपको बोला जा रहा है इसे रॉक आउटक्रॉप, ये क्या होता है, एक रॉक, रॉक आउटक्रॉप होता है, ये आपको सी में बताया जा रहा है। और डी में आपको बोला जा रहा है कि कंटेन एंड ट्रांसमिट वाटर, इसके अंदर वाटर भी, जियोलॉजिकल फॉर्मेशन की बात करें तो इसके अंदर वाटर भी कंटेन करता है और इसे ट्रांसमिट भी करता है। तो इस क्वेश्चन की अगर करेक्ट आंसर की बात करें तो यहाँ ऑप्शन जो डी दे रखा है ये बिल्कुल करेक्ट है, यानी कि जियोलॉजिकल, जियोलॉजिकल फॉर्मेशन जब भी एक्वाफर का होता है तो उसके अंदर वाटर भी कंटेन करता है और उसे ट्रांसमिट भी करता है। तो इस तरह से जो फोर्थ ऑप्शन डी है इसे आप चूज कर सकते हो अपने आंसर के रूप में। तो अब आप मुझे कमेंट करके बताइए कि आपने कितने क्वेश्चंस के आंसर बिल्कुल सही अटेम्प्ट करे हैं और इस वीडियो से रिलेटेड कोई और डाउट है आपके तो नीचे कमेंट में लिख करके पूछ सकते हैं। चैनल feiendspreparation जो कि मेरा मेन चैनल है उसे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जब भी मैं वहां वीडियो अपलोड करूं तो आपके पास नोटिफिकेशन आ सके। इसके अलावा ये जो मेरा चैनल है मेरे नाम से mrkrishnashah, इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जब भी मैं आपको, आपके लिए ये green olympiad या फिर कोई और एजुकेशनल वीडियो आपके लिए अपलोड करूं तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल सके। वीडियो को लाइक कर दीजिए ताकि ऐसी और एजुकेशनल वीडियो मैं आपके लिए टाइम टू टाइम ला सकूं। ठीक है, चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो में इतना ही है। Thanks for watching, bye bye.